अगर आप लोगों ने हिट स्टोरी फर्स्ट देखी है, सेकंड और थर्ड भूल जाओ, फर्स्ट वाली जिसमें तहलका मचा दिया था, तो वो अगर मूवी आप लोगों ने देखी है तो उसकी एज इट इज़ कॉपी आप समझ सकते हो, ये वाली सीरीज़ है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ ek thi Begum, जिसे डायरेक्ट किया है सचिन तारेकर ने और इसके अंदर कास्ट है Anuja Sathe, विवेक आप्टे, Ankit Mohan और बाकी अन्य कलाकार। जब मैंने आईएमडीबी वेबसाइट के ऊपर इसके बारे में सर्च किया तो वहाँ पे स्टोरी लाइन में इसके ऊपर लिखा गया था कि ये ट्रू इवेंट के ऊपर आधारित है, मतलब कोई ऐसी सच्ची घटना हुई है जिसके ऊपर ये बनाई गई है। तो फिर अगर ऐसी सच्ची घटना हुई है और सच में ऐसा हुआ है तो ये सीरीज़ ज़बरदस्त है। खैर मुझे नहीं पता कि उस सच्चाई के बारे में, मुझे पता नहीं है कि हुई थी या नहीं हुई थी, मुझे नहीं पता उन चीज़ों के बारे में। लेकिन मैं यहाँ पे बात करूँगा सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट के तौर पे ही, मतलब कि क्या ये एंटरटेन कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, मैं उसके ऊपर बात करने वाला हूँ। अब इसकी कहानी की बात करूँ तो दो गैंगस्टर के बीच में आपस में लड़ाई चल रही है। नाना मात्रे ऐसा कुछ करके एक गैंग है और दूसरा गैंग है Zaheer बाटकर का। तो नाना मात्रे ड्रग्स की सप्लाई कर रहा है और Zaheer बाटकर जो है वो ड्रग्स जो मुंबई में नहीं आने देता। तो इस बीच एक दिन Zaheer बाटकर के हाथों नाना मा, नाना मात्रे का भाई जो है वो मारा जाता है। तो अब सरेआम उनके घर पे गोलियां चल रही हैं, Zaheer के घर पे ही गोलियां चलाई जा रही हैं। तो इस बीच Zaheer की जो वाइफ है Ashraf, जिसे प्ले किया Anuja Sathe ने, सेठ है या सेठे जो भी है नाम देख लेना, तो वो Zaheer को कहती है कि अब ये काम छोड़ दो क्योंकि अब बच्चा होने वाला है, अब उसकी जिम्मेदारी आ जाएंगी और मैं नहीं चाहती कि मेरा बच्चा ऐसी लड़ाई वाली इलाके में पैदा होए, वही वगैरह वगैरह डायलॉग वगैरह। और Zaheer काम छोड़ने को तैयार हो जाता है। इसमें एक डॉन दिखाया गया है दुबई में, आ, मतलब है तो वो डॉन मुंबई का लेकिन वो दुबई रहता है, ठीक है, जो इन सबको कंट्रोल कर रहा है।
अबे साले।
ये डॉन है, इससे कुछ काम स्लो मोशन के अलावा कुछ होता ही नहीं है। मतलब धीरे धीरे गिलास दारू का नज़दीक लाएगा, सूटा भी ऐसे राम राम से लेके जाएगा, अबे हकता भी धीरे धीरे ही है क्या। तो Zaheer इस डॉन को बताने दुबई जाता है। फ़ोन तो थे I think उस टाइम, वो ही यूज़ कर लेते। तो जब Zaheer वापस आता है इस भड़वे को बता, मतलब इस डॉन को बता के वापस आता है मुंबई, तो नाना के लोग इसको पकड़ के लेके चले जाते हैं और इसको मार देते हैं। तो अब Ashraf as it is hit story की तरह, हिट स्टोरी की फर्स्ट मूवी की तरह वो भी प्रोस्टिट्यूट के काम में आ जाती है। और जो भी Zaheer यानी इसके पति को मारने में जो लोग शामिल थे उनको एक एक करके मारना शुरू कर देती है, क्योंकि इन सभी लोगों की एक ही कमजोरी है, वो है लड़की, चमड़ियाँ साले। लास्ट में दुबई वाला डॉन बच जाता है और नाना मात्रे बच जाता है।
और Ashraf को मार दिया जाता है। तो ये एंडिंग थोड़ी सी निराश करती है। हम सोचते हैं कि हाँ उसको भी मारे, चलो खैर ये ट्रू इवेंट पे है तो शायद ऐसा हुआ होगा, मुझे नहीं पता। इस सीरीज़ में टोटल 14 एपिसोड है और हर एपिसोड जो है वो करीबन करीबन 35 मिनट का है। और जब आप देखने बैठोगे तो जब मैं आप क्या जब मैं देखने बैठा था तो इसके स्टार्टिंग के दो ही एपिसोड जो है मुझे वो इंटरेस्टिंग लगे थे, लेकिन इसके बाद जो तीसरा स्टार्ट हुआ तो इसका इंटरेस्ट ख़त्म हो चुका था, मतलब ये बांध के नहीं रख पाई थी। फिर एक बोझ सा बन गया था कि हाँ अब इसे देखना है क्योंकि यार शुरू कर दिया तो देखते हैं कि लास्ट में क्या होता है। इस सीरीज़ में एक ही बात मुझे अच्छी लगी, जो यहाँ के जो बेवड़ों ने जो एक्टिंग की है ना वो ज़बरदस्त करी है। खैर बाकी अगर एक्टिंग की सीरियसली बात करें तो एक्टिंग के मामले में भी इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाई है। कुल मिलाकर आप चाह कर भी इसके साथ कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। फिर भी जिनको इसकी रियल स्टोरी या फिर रियल इवेंट के बारे में पता है वो इसके साथ कनेक्ट हो सकते हैं, या फिर वो उन उन लोगों को ये सीरीज़ पसंद भी आ सकती है। मैंने फ़िलहाल यहाँ पे एंटरटेनमेंट के तौर पे बात करी है कि क्या आपको एंटरटेनमेंट मिलेगा इससे, तो वो नहीं मिल पाता, उस चीज़ पे खरी नहीं उतरती है। और इससे अच्छा तो हेट स्टोरी वन ही देख लो, वही ज़बरदस्त लगेगी अभी तो। अगर आप लोगों ने इसको देखा है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना, बट गाली मत देना, ठीक है ना, पहले ही बहुत सारी गालियाँ आ रही हैं यार। तो आपको चाहे कैसी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।